नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे यूटिव चैनल पर दोस्तों आज की इस दौर में हर किसी की जीवन में किसी ना किसी चीज़ को लेकर के तनाव रहता है, डिप्रेशन रहता है और इसी तनाव की वज़े से ना हम अच्छे से सो पाते हैं, ना हमारी पढ़ाई अच्छे से हो पाती है या क्यूई चीज़े भूलने लग जाती है, कहीं सारी मानसिक और शारेक एक बिमारिया लगने लग जाती है आज इस तनाव की वज़े से हम अपनी जीवन में आजना जाने कितनी सारी प्रॉब्लम्स आए दिल फेस करते रहते हैं हमारे काम बिगडने लगते हैं तनाव से किया हुआ कोई भी काम सिरे नहीं चड़ता उसका कोई positive result नहीं हाता केवल और केवल negative result ही देखने को मिलता है जिस वज़े से तनाव और बढ़ता है आज मैं आपको इस तनाव से और depression से छूटने का एक बहुत सठीक और सरल और easy solution बताऊगा जिसे daily करने से आप अपने आपको tension free और depression free मैसूस करेंगे आपकी life happy होने लग जाएगी आपकी जिदेगी तनाव से मुख्थ होने लग जाएगी दोस्तों आप तोर पर हम अपने जीवन में तनाव से छूटने के लिए काफी काफी कुछ चीज़े करते हैं हम ड्रग्स लेने लगते हैं, cigarette पीने लगते हैं, drink करने लगते हैं जिस वज़े से तनाव से हमें केवल कुछ पल के लिए छुटकारा बिलता है पर उसका सबसे बड़ा रुटसान हमारे शेरीर को होता है हमारा लीवल, हमारी किडनी ये डैमेज होने लग जाती है, खराब होने लग जाती है हमें सांस की बिमारी लगने लग जाती है हमें दिल की, हमें डाइबटीस की, शुगर की ये सारी बिमारिय इन सब चीजों की वज़े से लगने लग जाती है आज हमारे शेरीर में आदे से ज़ादा बिमारों की वज़े केवल और केवल डिप्रेशन है आज मैं आपको इसी डिप्रेशन से छूटने का एक बहुत ही पर्मानेट सॉलूशन बताऊंगा और इस सॉलूशन को चाहे आप घर पे हूँ, चाहे आप ओफिस में हूँ, चाहे आप कहीं भी हूँ दिन में दो घंटे में दस मिनट निकाल करके, यदि आप इस सॉलूशन को हर दो घंटे में दस मिनट अगर करेंगे तो आप धीरे धीरे अपनी लाइफ से डिप्रेशन को खतम करतेंगे, टेंशन खतम हो जाएगी ना आपको कोई दवाय लेनी पड़ेगी, ना आपको कोई नशीला पदार दे लेना पड़ेगा दोस्तों हमारे ब्रेन में गाबा केमिकल्स मौझूंद होते हैं और ये गाबा केमिकल्स सबसे ज़्यादा स्टॉंग होते हैं हमारे डिप्रेशन को खतम करने में जब हमारे ब्रेन में गाबा केमिकल्स एक्टिवेट नहीं होते हैं तब हम डिप्रेशन में ज़्यादा आने लगते हैं हमें टेंशन ज़्यादा होने लगती हैं और हम उस डिप्रेशन से नहीं बज़ पाते हैं और जब हमारे brain में ये gaba chemicals बहुत ज़दा active होते हैं बहुत ज़दा release होते हैं तो हमें depression और tension का हमारे पर कोई असर महीं हो पाता है हम ये बहुत ज़दा खुश होने लग जाते हैं हमारी mental level हमारे brain की capacity और ज़दा बढ़ने लग जाते हैं हमारी problem solving efficiency और ज़दा बढ़ने लग जाती है तो जितने ज़दा gaba chemicals हमारे brain में release होंगे हम उतने ही ज़दा तनाम मुख्ध होने लग जाएंगे उतने ही ज़दा खुश हाल होने लग जाएंगे दोस्तों हमारे भारत में AIMS के डॉक्टरों ने 2017 में एक research की उस research में उन्होंने कुछ लोगों का चैर किया डॉक्टरों ने कह किया उन लोगों को दो ग्रुपों में बाढ़ दिया उन में से एक ग्रुप को दिन में 108 बार मन ही मन गायत्री का जाब करने को कहा गया और दूसरे ग्रूप को गायत्री जाब करने से मना किया गया है। रिसर्च के दौरान नतीजा ये पाया गया कि गायत्री जाब करने वालों का दिमाग उनकी समस्या को सौल्व करने की चमता एक आम व्यक्ति के मुकाबले कहीं अधिक इंप्रूब हो गई थी। वो आम लोगों के मुकाबले कहीं जादा खुशाल रहने लग गए थे। और यहां तक कि उनकी प्राब्लम सॉलिंग कपैस्टी के साथ साथ मेमराइज करने की याधा शक्ति भी कहीं जादा बढ़ गए थी। तो दोस्तों गाबा केमिकल्स जितने जादा एक्टिबेट होंगे उतना ही जादा हम डिप्रेशन से मुक्त हो पाएंगे। और गाबा केमिकल्स को सबसे जादा एक्टिबेट करता है गायत्री मंत्र। दोसों गायत्री मंदर एक magnet है और हमें अपने आपको stress free करने के लिए, हमें खुशाल रहने के लिए, हमें ताकतवर रहने के लिए, अपने brain को और ज़्यादा strong बनाने के लिए युनिवर्स में मौजूद energies के जरूरत होती है ये energies सबसे ज़्यादा गायत्री मंदर के जरी हम अपनी body में खीच सकते हैं गायत्री मंदर एक magnet का काम करता है, ये युनिवर्स में मौजूद उन energies को खीचता है और हमारे brain में मौजूद neurons में उन signals को transfer करता है जिससे हमारे neurons और ज़्यादा activate होते हैं हमारे brain में और ज़्यादा गाबा chemicals activate होता है और हमारा brain का size बढ़ता है और हम और ज़्यादा active होने लगते हैं और ज़्यादा खुश होने लगते हैं stress free हो जाते हैं depression हमारी life से चला जाता है और फिर हम तरकी को, बुलंदियों को और ज़़ा उचाई में चूस कते हैं, तो कि जितना हम तनाव मुक्त होंगे, उतना ही हम दिकास शीरों गूर। तो सवस्त रहें, अपने मन को सवस्त रहें, मन सवस्त रखेंगे, तो आपका तन सवस्त रहेगा, और इससे आपका आसपास का महोल स्वस्थ रहेगा, आपका परिवार स्वस्थ रहेगा तो ठीक खूब सारा गाहित्री जाग कीजे, खूब सारे गाबा केमिकल्स रिलीज कीजे और डिप्रेशन से मुक्त होईए